Hi everyone, in this video I will talk about some precautions जो कि आपको लेने चाहिए एग्ज़ाम देने से पहले। हाँ जी, अगर आप कोई भी किसी भी पोस्ट का एग्ज़ाम देने वाले हैं dsssb में, सो उससे पहले आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। आप एग्ज़ाम हॉल में एंटर करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपको कौन सा ड्रेस कोड अलाउ है। सो लिमिटेड वर्ड्स में मैं आपको बताती हूँ ड्रेस कोड आपकी कैसी होनी चाहिए। आइदर you are mail और फीमेल, आपका जो भी शर्ट है, सूट है, टॉप है, वो सब हाफ स्लीव्स रहने चाहिए। फुल स्लीव्स होंगे तो वो या तो रिमूव करने के लिए बोलेंगे in the case of boys, और गर्ल्स के केस में वो कट कर देते हैं यहाँ से। सो, आप पहले ही आपको पता रहना चाहिए कि एग्ज़ाम हॉल में जाने से पहले आपको हाफ स्लीव्स के कपड़े डालने हैं। और सेकंड पॉइंट इज़ आप शूज़ डाल के नहीं जा सकते हैं। अगर शूज़ डाल के जाएंगे तो वो आपके बाहर ही रिमूव करा देंगे और आपको एग्ज़ाम हॉल में बेयरफुट घूमना पड़ेगा। और इसको, इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, आप अपने नॉर्मल स्लीपर्स जो हम घर पे डालते हैं वो डाल के आप जा सकते हैं। सो दिस वो द मेन थिंग जो कि आपको ध्यान रखनी है अगर आप कोई भी dsssb का एग्ज़ाम देने वाले हैं। सेकंड पॉइंट इज़ dsssb के एग्ज़ाम में जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो थोड़ा कुछ इस प्रकार से है। जो आपके टोटल क्वेश्चंस होते हैं उनको नंबर ऑफ सेट्स में डिवाइड कर दिया जाता है और जब तक आप एक सेट को सबमिट नहीं कर लेते हैं तो दूसरे सेट पे आप नहीं जा सकते हैं। और अगर आप दूसरे सेट पे एक बार चले गए सबमिट करके और अगर आपको उस टाइम पे ध्यान आता है कि हाँ उस क्वेश्चन का आंसर तो ये होने वाला था, फिर आप ट्राई करते हैं कि दोबारा सेट वन पे जाते हैं उस क्वेश्चन को सोल्व करता हूँ, बट ऐसा आप नहीं कर पाएंगे। सो, आपको जितना भी, जितने भी क्वेश्चंस करने हैं उसे टाइम में करने हैं और अपने सेट को सबमिट करने के बाद नेक्स्ट सेट के अंदर आप जो है कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं। सो, ये आपको ध्यान रखना है। सेकंड इज़ कई बार क्या होता है हम एक सेट में ही उलझे रहते हैं कि नहीं 18 क्वेश्चन हुए हैं, दो बाकी रहते हैं, दो को करके ही छोड़ूंगा या छोड़ूंगी। तो आप उस ईगो में ना आए और उन दो क्वेश्चन को स्किप करते हुए अपने सेट को सबमिट कीजिए और जल्द से जल्द दूसरे सेट पे कंटिन्यू कीजिए। सो, ये कुछ प्रिकॉशंस थी जो कि आपको फॉलो करनी है एग्ज़ाम देने से पहले और एग्ज़ाम देने के टाइम पे। आप अपने एग्ज़ाम को बेहतरीन बनाने के लिए, बेहतरीन करने के लिए, परफॉर्मेंस आपकी बेटर हो, थोड़ा माइंड पे प्रेशर कम रहे, तो इन बातों का आपको पता रहना चाहिए। अगर आपको इन बातों का नहीं पता होगा तो वहाँ पे एम्बेरसिंग सिचुएशन क्रिएट होने वाली है। जैसे कि अभी एग्ज़ाम सेंटर में मैंने खुद देखा है, कुछ बच्चों की जो है यहाँ से स्लीव्स को कट कर दिया गया। बहुत सारे जो मेल कैंडिडेट्स थे वो सिर्फ बनियान में ही एग्ज़ाम में अपीयर हो रहे थे। तो सिचुएशन थोड़ी वियर्ड हो जाती है वहाँ पे, बट आपको इसका ये क्लियर कट ध्यान रहना चाहिए कि आपको क्या पहन के जाना है, क्या नहीं पहन के जाना है और साथ में क्या लेके जाना है।
साथ में जो आपकी ज्वेलरी होती है, जैसे इयरिंग हो गया, ये नॉच पिन हो गई, तो इन सबको वो रिमूव करा देते हैं और अगर आप रिमूव नहीं कर रहे हैं तो वो यहाँ पे आपकी टेप लगा देंगे। सो बेटर है आप अपना घर से ही इन सबको रिमूव करके जाएँ। So this is all from my side. Exam देने से पहले इन सभी बातों का ध्यान रखिएगा और all the best for your upcoming exams. Thank you, have a good day. Don't forget to like my video and share it among your friends. Do subscribe.